Hi everyone, so U G C NET and J R F examination के रह गए हैं अब सिर्फ एक महीने। एंड क्या कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको पढ़ के अभी भी हम अपने नेट और jrf के चांसेस को बना सकते हैं, कि अभी भी अब हम नेट और jrf क्लियर कर सकते हैं अगर हम पेपर वन के कुछ श्योर टॉपिक्स को पढ़ लें। सो, क्या हमारे क्वेश्चंस पेपर वन के अच्छे से हो जाएंगे, क्या हम पेपर वन में अच्छे स्कोर कर पाएंगे? तो आंसर is yes. अगर अभी आप कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ लोगे पेपर वन से तो आपके अभी भी chances to NET and J R F रहेंगे और अभी भी आप अपने पेपर वन को अच्छा कर सकते हो एक महीने के अंदर। बट शर्त है कि जो मैं आपको टॉपिक्स बताने जा रही हूँ ये टॉपिक्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, इनके क्वेश्चंस लगाने हैं। So there will be a chance कि आप नेट और jrf कर सकते हो, राइट। सो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं वन मंथ स्ट्रैटेजी के ऊपर। सो, देखो, सबसे पहले अगर मैं वन मंथ स्ट्रैटेजी की बात करूं तो आपका जो अभी इस वक्त स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वो होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो आप अपनी प्रिपरेशन को दे रहे हो। इसके अलावा what you should be doing is कि आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करो, जो आपने चीज़ें पढ़ ली है रिवाइज करो। So what you should be doing, तीन मंत्रा, practice, revise and the time. आप अपने टाइम को बहुत ज़्यादा अच्छे से दोगे UGC net examination में। आपके जो भी अभी इस वक्त डिस्ट्रैक्शंस हैं, फ़ोन हो या कुछ भी हो, अभी आप उसको साइड पे रख दो। अभी आपको सिर्फ एक ही चीज़ दिखनी चाहिए, वो है आपका exam, which is U G C NET and J R F examination. So एक प्रॉपर टाइम टेबल बना लो कि मुझे किस तरह से अपना टाइम डिवाइड करना है in paper one and paper two, और आप एक एक टाइम सेपरेट बनाओ फॉर प्रैक्टिस। सो ये चीज़ें करो एंड डेफिनेटली आपका जो है वन मंथ बहुत अच्छे से यूटिलाइज होगा। आप जो आपके टॉपिक्स हैं paper one and paper two के मैक्सिमम कवर कर पाओगे एंड अपने चांस बढ़ा पाओगे to clear this examination in your this June attempt, right. अब बात करते हैं पेपर वन के कुछ टॉपिक्स की जो कि इंपॉर्टेंट हैं, जहां से क्वेश्चंस बनते हैं और from the different ten units मैं आपको बताऊंगी एंड इसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, राइट। सो सबसे पहले हम बात करते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड की। तो टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर आपको टीचिंग के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, टीचिंग के कैरेक्टरिस्टिक, यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ टीचिंग हो गया आपका, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टीचिंग हो गया। ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग के अंदर पांच ऑब्जेक्टिव्स हैं जो आपको पढ़ने हैं। आपको ब्लूम का तो पढ़ना ही है, you have to study Gagne का ऑब्जेक्टिव, then Simpson, Simpson का objective, you have to study Solow, taxonomy. अब परेशान नहीं होना है, ये सब के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई है, आपको यूट्यूब पे ये सारी वीडियो मिल जाए, मतलब ये सारे ऑब्जेक्टिव्स मिल जाएंगे आपको, सिंपली वहां जाना है और पढ़ लेना है, ठीक है। तो आपको बहुत परेशान नहीं होना, everything is there. Objectives of teaching की पूरी एक क्लास मैंने ली है। गैग्ने के अंदर आपके दो चीजें आती हैं जो आपको पढ़ना है, तो सारी आपको ऑब्जेक्टिव्स की वीडियो मिल जाएगी, उसको एक बार देख लोगे तो मैंने वो इतना डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि that will one video will be sufficient. फिर लेवल्स ऑफ टीचिंग हो गया, तो तीन लेवल्स आते हैं आपके, memory level, understanding level and reflective level.
Right right. तो इस पे एक क्वेश्चन तो बनता ही है, ये आपको पढ़ना है। What are the factors जो टीचिंग को अफेक्ट कर सकते हैं। मेथड्स ऑफ टीचिंग होता है जिसमें आपका लर्नर सेंटर्ड आएगा, टीचर सेंटर्ड आएगा। ऑनलाइन मेथड्स ऑफ टीचिंग होते हैं, तो ऑनलाइन मेथड्स ऑफ टीचिंग में आप स्वयं देख लेना कि स्वयं क्या है, उसके नाइन कोऑर्डिनेटर के नाम याद कर लेना। इसके अलावा आप देख लेना कि स्वयं में कितने चैनल्स हैं, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन आप स्वयं की ले लेना। मूक्स के प्लेटफॉर्म जो बहुत फेमस प्लेटफॉर्म्स हैं उनको पढ़ लेना। इतना ही करना है, ज़्यादा नहीं करना है। फिर टीचिंग सपोर्ट सिस्टम, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आई सी टी के सॉफ्टवेयर्स जो टीचिंग के अंदर आप यूज करते हो। अगेन इसके ऊपर मैंने पूरी एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है, तो वहां से देख सकते हो। नेक्स्ट आता है इवैल्यूएशन, जिसके अंदर आपको चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। फॉर्मेटिव, समेटिव, डायग्नोस्टिक आपका इवैल्यूएशन है, placement evaluation, norm reference criterion, ये छह इवैल्यूएशन तो पढ़ने हैं पक्के से, क्योंकि क्वेश्चन बनता ही है इस पे, घुमा फिरा के कहीं से भी क्वेश्चन बना ही देते हैं। माइक्रो टीचिंग, लर्निंग के थ्योरीज, इनोवेशन इवैल्यूएशन के अंदर एंड मॉडल्स ऑफ टीचिंग, तो कई सारे मॉडल्स ऑफ टीचिंग हैं which you have to go through. So pedagogy हो गया, andragogy, heutagogy, ADDIE model, ASSURE model. So आपको मॉडल्स ऑफ टीचिंग के ऊपर पढ़ के जाना है, राइट। मैं लिख देती हूँ कौन कौन से मॉडल को देख लेना। ADDIE model, ASSURE model, PICRAT model, heutagogy, pedagogy and andragogy. ये मॉडल जरूर से आप देख के जाना from your teaching aptitude. Now coming on to research aptitude. Research aptitude में क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव रिसर्च, इसके अंदर सब आ जाता है। तो आपको याद करना है क्वांटिटेटिव रिसर्च के अंदर कौन सी रिसर्चेस हैं, क्वालिटेटिव के अंदर कौन सी है। तो क्वांटिटेटिव याद करने का मैंने आपको क्लास के अंदर भी एक्रोनिम बताया है, यहाँ पर भी एक बार बता दे रही हूँ कि आपके क्वांटिटेटिव में ये पांच रिसर्चेस आएंगी, C seed, correlation, survey, experimental, ex post facto, descriptive. बची हुई बाकी सारी एक्सपेरिमेंटल क्वालिटेटिव है, सॉरी क्वालिटेटिव है, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रखोगे, because examination में इस तरह का भी एक क्वेश्चन आ जाता है कि इसमें से क्वांटिटेटिव रिसर्च को पहचानो या क्वालिटेटिव को पहचानो। तो अगर आपको ये एक्रोनिम याद है, मतलब क्वांटिटेटिव याद है, तो आप आराम से इस तरह का क्वेश्चन कर लोगे। नेक्स्ट स्टेप्स ऑफ रिसर्च, थोड़ा डिटेल में यहाँ से क्वेश्चन बनता है, जैसे हाइपोथेसिस के ऊपर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लिटरेचर रिव्यू के ऊपर उसके स्टेप्स पूछ सकते हैं, तो थोड़ा सा इसको आपको डिटेल में देखना है स्टेप्स ऑफ रिसर्च के ऊपर, राइट। Then है थीसिस आर्टिकल, कैसे लिखते हैं थीसिस आर्टिकल और एज वेल एज इसका फॉर्मेट। फॉर्मेट आपका क्वेश्चन इस तरह से बनता है जहां पर आपसे पूछेंगे कि आपके एंड चैप्टर्स में क्या जाएगा या शुरू में थीसिस में क्या जाता है। इसके तीन फॉर्मेट्स हैं, A P, M L A, Chicago, जहां से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो आपको उसको थरली पढ़ना है। आई सी टी का एप्लीकेशन अगेन इसके ऊपर भी एक वीडियो है मेरी यूट्यूब पे, आप उसको रेफर कर सकते हो।
Next, research ethics. Research ethics में आपका प्लेजरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, इसलिए मैंने इसको अलग से लिखा भी हुआ है। इसके अलावा भी रिसर्च एथिक्स के अंदर क्या अनएथिकल है और क्या एथिक्स है, रिसर्च के अंदर में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, you have to study that. Different types of meeting जिसमें सिंपोजियम, सेमिनार आएगा, कलिक्वम आएगा, आपका ऑनलाइन सेमिनार्स आ सकते हैं, that is webinar हो गया आपका, वेब कॉन्फ्रेंस हो गया। तो ये सारे आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीटिंग का मतलब क्या है, कैसे हमारे रिसर्च में ये मीटिंग्स हेल्प करती हैं, you study that. Abbreviations research में जो यूज होते हैं, जैसे अभी हमसे इस बार पूछा था सी एफ कंपेयर होता है, राइट, तो कुछ एब्रीवेशंस हैं, मेन इंपॉर्टेंट एब्रीवेशंस, उसको भी आप गो थ्रू करके जाओगे, छोटा सा क्वेश्चन अगर बन गया तो हम कर ले जाएंगे, है ना। एक और आपसे क्वेश्चन पूछा था सी सी का फुल फॉर्म क्या होता है, क्रिएटिव कॉमन, राइट। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में अब्रीवेशन से भी बन रहे हैं रिसर्च के, तो अब्रीवेशंस ऑफ रिसर्च भी एक बार देख लेना। कम्युनिकेशन के अंदर वर्बल, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, आपके नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के होते हैं कई सारे टाइप्स, सो, ये इंपॉर्टेंट है। वर्बल कम्युनिकेशन से ज्यादा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के टाइप्स इंपॉर्टेंट हैं। इंटरकल्चरल कम्युनिकेशन के बैरियर्स is important, जिसमें आपका स्टीरियोटाइपिंग आता है, इस इसके अलावा आपका जाता है प्रीजुडिस हो गया, तो different barriers are there in intercultural communication, उसको पढ़ना है हमें। Group, classroom communication, mass media का रोल क्या है सोसाइटी पे। इसके अलावा जो मास मीडिया ना, अब इसमें थ्योरीज पूछी जा रही हैं, मास मीडिया की थ्योरी के ऊपर भी क्वेश्चन आ रहा है। सो, सारी theory of mass media you have to cover. Characteristic है, कंपोनेंट्स है इफेक्टिव कम्युनिकेशन के, वो देखोगे। Barriers, model to, model of teaching, ठीक, मॉडल ऑफ टीचिंग में तीन मॉडल्स आते हैं, linear, interactional and transaction model of communication. इसके अलावा बैरियर बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो है इसके ऊपर अवेलेबल यूट्यूब पे, तो आप देख लोगे। मॉडल्स ऑफ कम्युनिकेशन पे भी मैंने वीडियो ली हुई है, वो भी देख सकते हो। कम्युनिकेशन के अंदर भी कुछ एथिक्स आते हैं, कम्युनिकेशन के अंदर भी कुछ रूल्स हैं जो हमें करने चाहिए, एंड कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अनएथिकल है कम्युनिकेशन में, जैसे प्रोपोगंडा सेट करना, लोगों पे नज़र रखना, मतलब सर्विलांस हो गया, ये सारी चीज़ें गलत है, तो वो आपका अनएथिकल एक्ट होगा। इसके अलावा जो इस बार बहुत क्वेश्चन हमारा बना है, मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, भले से वो मार्च का हो या जून का या आपका दिसंबर का पेपर हो, उसमें आपके Indian western view of communication में बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो वेस्टर्न में क्या होगा, इंडिविजुअलिज्म को फोकस करेंगे, मतलब वो मेन फोकस किसको देते हैं, एक पर्सन पे, जबकि इंडियन या आपका जो ईस्टर्न कॉन्सेप्ट होगा, ईस्टर्न भी बोलते हो उसको, तो उसमें आप कलेक्टिविज्म, because हम इंडियंस क्या है, सबको साथ में लेके चलते हैं, तो कलेक्टिविज्म व्यू होगा। यहाँ पर हम लोगों के फीलिंग्स, इमोशन सबको लेके चलेंगे कम्युनिकेशन में, मतलब नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पे भी फोकस किया जाएगा। वेस्टर्न में ऑब्वियसली ये फीलिंग्स, इमोशंस को नहीं मानेंगे, तो ये क्या है, ये सिंपल वर्बल कम्युनिकेशन पे रिलाई करेंगे। तो इस तरह से हम इंडियन और वेस्टर्न कॉन्सेप्ट को भी पढ़ेंगे, because इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने लगे हैं।
नेक्स्ट है पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट से क्या पढ़ना है, तो पीपल और एनवायरनमेंट इंटरैक्शन कैसे हो रहा है, जिससे कि क्या हार्म हो रहे हैं एनवायरनमेंट को, वो पॉल्यूशन एज वेल एज जो आपके पॉल्यूटेंट्स हैं, इसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। सो पॉल्यूटेंट, उससे क्या हमारे हैजार्ड्स होते हैं, क्या प्रॉब्लम हो सकती है उन पॉल्यूटेंट से, that you have to study. Natural hazards, उसको मिटिगेट कैसे करना है, एक्सप्लॉइटेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, फिर कुछ जनरल अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस आते हैं, समिट प्रोटोकॉल पॉलिसी से क्वेश्चन आपके यहाँ पर बनते हैं। तो these are the topics that you have to study from environment. I C T के अंदर आपके कुछ अब्रीवेशंस, एडवांसमेंट, बेसिक्स आते हैं इंटरनेट के। इसके अलावा इसके अलावा अब आई सी टी से आपके न्यूमेरिकल्स पूछे जाने लगे हैं कन्वर्जन वाले। ये न्यूमेरिकल आपको सिंपली आप प्रैक्टिस कर लोगे ना और इनके रूल्स देख लोगे तो बहुत आराम से आपके कन्वर्जन्स हो जाएंगे। तो अब कन्वर्जन वाले न्यूमेरिकल्स भी करना, यूट्यूब पे वीडियोस हैं आपकी तो आप देख सकते हो। फिर मैथ्स के अंदर नंबर सिस्टम, अल्फाबेट सीरीज और फिर आपके कोडिंग हो गया, ratio analysis, time distance, compound interest, simple interest से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। नेक्स्ट लॉजिकल रीजनिंग में स्ट्रक्चर ऑफ आर्ग्यूमेंट, जिसमें सिलोजिज्म भी आ जाता है आपका, दो प्रीमाइस एक कंक्लूजन वाले आर्ग्यूमेंट्स को हम सिलोजिज्म बोलते हैं। तो वहां से आपको देखना है कि क्या स्ट्रक्चर ऑफ आर्ग्यूमेंट होता है, मिडिल टर्म, मेजर टर्म कौन सा है, माइनर टर्म कौन सा है, राइट। मूड्स एंड फिगर्स, मैंने अभी लॉजिकल रीजनिंग का जो मैराथन लिया था उसमें मैंने ये चार चीज अभी कवर कराई थी, तो आप मैराथन ऑफ लॉजिकल रीजनिंग मेरे नाम से सर्च करो कि आपको मिल जाएगा वीडियो, उस पर आप देख सकते हो, राइट। ये चार कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से वहां से क्लियर हो जाएंगे आपके। इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रमाण पे भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वो देख लेना। इंडक्टिव डिडक्टिव पे भी वीडियो बनी है, वो देख लोगे। तो इतने कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको यूट्यूब पे कवर करा ही दिए हैं। बाकी है कि इंडक्टिव डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट किस तरह से हमें डिस्टिंग्विश करना है, मतलब ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि ये आर्ग्यूमेंट है, इंडक्टिव है क्या या डिडक्टिव है क्या, तो वो इस वीडियो को देखोगे तब समझ जाओगे। इसके अलावा इंडियन लॉजिक है, एनालॉजी है, you have to study this, right. So ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं लॉजिकल रीजनिंग में जो आप देखोगे। हायर एजुकेशन में इंस्टीट्यूट्स जो हैं आपके हायर एजुकेशन के इन एंशिएंट इंडिया वो, और मॉडर्न इंडिया के भी कुछ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट, जैसे आपकी रैंकिंग वगैरह पूछते हैं तो वो देखोगे। हायर एजुकेशन किस तरह से इवॉल्व हुआ है over time, different types of learning programs in India, ठीक। इसके अलावा टाइप्स ऑफ एजुकेशन, जो वोकेशनल एजुकेशन है आपकी, आपकी प्रोफेशनल एजुकेशन, ये सारी एजुकेशन आपको देखनी है। Policies, governance and administration. So यहाँ से हमारे क्वेश्चन बनते हैं हायर एजुकेशन में जो कि आपको देखने हैं। सो ये कुछ टॉपिक्स हैं जिन पे आपको फोकस करना है इस एक महीने के अंदर पेपर वन से, जहां से आपके मेजोरिटी क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आपने ये टॉपिक्स पढ़ लिए हैं तो there is a guarantee कि मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे पेपर वन के अंदर। सो yes, जाएं अब इन टॉपिक्स को एक पहले तो लिस्ट बनाएं, फिर इन टॉपिक्स को पढ़ें एंड बहुत मेहनत से इसके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करें। कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे तो क्वेश्चंस भी लग जाएंगे, राइट। प्रैक्टिस करें। This is all that you have to do in this one month and definitely paper अच्छा होगा। सो I just wish कि आपका पेपर अच्छा हो। All the very best guys from my side.
मिलते हैं इस तरह की अनदर इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए take care of yourself. Video में मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि कैसी लगी ये video. Thank you so much.